हेलो एवरिवन कैसे हैं आप लोग स्वागत है आपका विज्वल आर्थ स्वित पिनी में फ्रेंड्स हम लोग भारतिय कला की संपूर्ण समय सीमा देख रहे थे क्योंकि आपकी ही डिमांड पर ये बनाने की कोशिश की थी मैंने है और उसका पहला पार हम पहले देख चुक है आधी कहानी हम अगरी हो चुकिए और सोचा आग़ी कहानी हम आद पूरी कर लेते हैं तो क्योंकि बहुत कमेंट आ रहे थे आप लोग बो रहे थे कि आपसे मैं पहले बहुत डरी रहती हूँ और आपने पहले मुझे डरा दिया था कि आप दे तो रहो टाइम लाइन फर्स पर्ट लेकिन सेकेंड पर्ट जल्दी देना तो इसलिए जल्दी से अपनी कहानी को आगे बढ़ाते हैं देखें ये सारी चीज़ें हम लोग देख चुके हैं ये सारे पिरेट कहानी कैसे और मनुष आते आते कैसे राजा बना शासन बना उसने क्या-क्या करा क्या-क्या चीज़ें बनवाई मुर्तियां निकली पेंटिंग्स कहां तक पहुची कैसे मंदिर बनवाई कैसे धर्म स्थापित हुआ सब कुछ किये सारी चीज़ें देख रखिए अगर कोई पहली बा पन बात कर लेते हैं इसी में ठीक है तो इसका भी और वेस्टनार्ट का टाइम लाइन भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा आप लोग देख लीजिएगा अगर कोई फर्स टाइम जुड़े हैं तो आप हम लोग देखिए ये सब कर चुके हैं देखिए हैं यहां तक आ गए थी मेडिवियल मध्य पिरेड चल रहा था और कैसे अलग अलग जगे पे राजाओं ने अपना मतलब जीत के और अपने स्थापना करी अपने शासन के स्थापना करी मंदिरों का निर्मान किया मूर्तिकला मिली यह सब चीज़ें उस एमपायर में हम लोग पढ़ते ठीक है जब बुद्धिस्म बे आये और हिंदू जैसे यह सेन एमपायर की बात करें तो कर्टर विरोधी थे बाकी चीज़ों के सिर्फ हिंदू धर्म को लेके और उसी से रिलेटेड मूर्तियां हमें यह सब चीज़ें यहां पे मिलती है बेंगौल बिहार के शेत्र में ज उनी के टाइंप पीरिएट में बहुत सुन्दर मंदिर निर्मान हुए चाहे मंदिर में मिली मुडियां हुई। यह सब चीज़ें जो है न है ये सब हम इस समय मद्धिकाल में देखने वाले हैं, पेंटिंग्स में क्या हुआ, ये सब चीज़ें अपन देख लेते हैं, ठीक है, तो चलिए, मद्धिकाल के अंदर क्या है, सौरी, ये थोड़ा पहले वाला था, आप लोग प्लीज अगर जुड़ना चाहते हैं हमसे, तो इंस्ट्राक्राम, टेलिग्राम, जो चैनल नीचे लिंक भी दीवी है, आप लोग जरूर जुड़ें, ताकि कोई भी प्रॉब्लम हो, नेट जियारिफ को लेके, वीज्वाल आर्स, कला, टीजीटी, पीजीटी से रिलेटेड, तो आप महाँ पे डिसकस्शन कर सकते हैं, तो देखें, मद्री काल्म के अंदर हम क्या लिये थे, तो अब हमने देखें, हमने राष्टकोच, चालूग के पलव ये सब देख चुके हैं, अब आगे हम पढ़ते हैं, तो सोलंकी राजवंच, चोलर राजवंच, चंदेल, गंगा, होईसल, यादव, प्रतिहार, नायक विजयनगर, पांडिया, सुल्तान, अब ये ऐसी चीज़ों को मैंने अलग-अलग एक साथ क्यों डिवाइड किया, हम लोग क्या है, कुछ बुक्स ऐसी हैं, जो पेंटिंग्स, स्कुल्प्चर और आर्किटेक्चर इनको अलग-अलग डिवाइड कर देता है, और फिर उस पेंटिंग की है, तो उसमें सिर्फ पेंटिंग ही मिलेगा, लेकिन हम क्यों कि एक कमभाइन ली कैसे बढ़ें, कैसे कहानी को समझें, इसे हमको इनको जोडने की आवशक्ता हो जाती है, तो ये सब हमने मज़ पिरेड में लिखा है, अब हम एक-एक करके देखते हैं, तो एक बार ये देख लो, आप लोग, थोड़ा सा समझने के हिसाफ से, कि ये वही खेल है, जो खेल आप ये मत समझना, ये वही खेल है, कोई राजा किधर थे, ऐसे अपने अपने शासन बना के उधर का काम करवाया, ये मत समझना कि जब तक ये एमपाइर खतम नहीं होगा, तब तक दूसरा empire कैसे शिरू होगा, यह वाली चीज नहीं, जैसे कि हम पहले क्या देखे थे, वहाँ पाल empire था, उदर सेन empire, मतलब फिर सेन नीचे से आके, ओडिसा से आके, वहाँ पे अपना राजशासत कर दिया, बेंगॉल बिहार में, ठीक है, इधर यहाँ पे साउथ मे चालूग क्या थे, उदर उदर पल्लव राजवंश थे, ऐसे करके, सब लोग किस तरह से अलग-अलग जगे डिवाइट थे, है न, चाहे वो हम शूंग सात्वाहन को देख लें, यह चीज नहीं, यहाँ भी अब सेम चलती आ रही है, आप खुद देख लें, जैसे राजस देखो कहां पर है, औरिसा के साइड है, है न, यह सारी चीज नहीं कुछ-कुछ देखो, कुछ-कुछ हमको नहीं पढ़नी है, है न, लेकिन थोड़ी बहुत जो मुझे जसे साब से मैप मिला, वो यह अपन को देखनी की, अब हम थोड़ा मैप इसलिए दिखाया, अब हम बात करते हैं, सर्वपरथम चोलंकी और चोहान डानेस्ट्री को एक साथ इस समय ले लिया, उसके बात, जब यह गुज्रात राजस्थान, है न, चोहान, चोलंकी बात, यह गुज्रात राजस्थान के राजपूत राजस्तान के तो उस समय जो स्टार्टिंग में पेंटिंग मिनियेचर बहाद में बनने लगी ठीक है मैं बताऊंगे मिनियेचर के बारे में लेकिन अभी क्या है कि अभी इस तरह की यहां पर मंदिर बनते थे तो आप मंदिर देख लो जैसे चाहिए आबू में में हो आभा नेरी में हो ओसिया में हो यह सारे मंदिर हम इसमें देख लेंगे किसमें सोलंकी और चोहान में अब आते हैं हम लोग चोल डायनेस्टी चोल डायनेस्टी अरे यार इसका कोई फोटो नहीं है कोई बात नहीं चोल डायनेस्टी देख लिए आपने कितनी बड़ है चोल का लेकिन साउथ में इसका चीज जादा मिलेगी आप लोग ये चीज धियान से रखें तेंज़ोर में साउथ में ये इसका main केंदर है चोल सामराजी Commena cycle ठीक है तो यहां पर फिबेदेश्वर टेंपल गाई कोंडा चोलापुम ब्रिधेशर टेंपल ये मंदिर केस प्रकार के नंदिर निर्माण हुए है कौन सी शैली है इनको बहुत बढ़िया तरीके से देख लेना है वहीं से नटराज की कास्य प्रतिमा वह बहुत इंपोर्टेंट जो आपको अच्छे से देखनी ह चोल साशन की क्यों बोलते है क्योंकि वह चोल पीरेड में आती है इसलिए चोल नटराज बोलते है उसको ठीक है त्रिपुन कैशिव मूर्ति ये सब चीज़ें इस समय जब चोल शासन कर रहा था साउथ की जगे पे तो वहाँ पर उनने मंदिर निर्माण कर वहीं से मूर् की नरत्यकरती काली की दुर्गा की भैरव की चोलेश्वर स्टाइल में वह सारी पेंटिंग्स में आप राप्त हुए साथ ही साथ पोधी चित्रन में स्कृप्त हुए अभिलाज सरीता चिंतामिनी कथा सरीता का जब हमके चोल आर्ट पढ़ते हैं प्री मेडिवेल में अब आते हैं चंदेल राजवंश किदर बना तो अभी अपने चंदेल देखा न एमपी के उधर बुंदेल खन महोबा खजराओ का लंदर यह सारे जो आट वर्क्स हैं में मेंली खजराओ बोलूंगी में क्योंकि हम मोस्टली कोश्टन उन पर रिलेटेड आतें तो यह सार में पल्स बनवाए जिसके अंदर खजराओ के बोखत मंदिर आते हैं जितने हैं उसमें 30 हैं कंदेरिया महादेव चोसट योगीनी लागदवा मंतंगेश्वर वरहा मंदिर लक्षमन मंदिर विश्वनार्थ वामन गे सब जो मंदिर हैं यह सारे मंदिर उसकी मूर्तियां मूर्तियों के उससे भी जानी जाती हैं चंदेल राजवन खजराओ यह सब चीज़ें आपको इसमें देख लेनी हैं चंदेल डाइनस्टी के राजपूर्ट जो थे उनका शासन था हैं और उनने यह कार यहां पर करवाया था अब आते हैं हम लोग यह क्या है प्रतिवार तो यह भी वहीं पर डाइनस्टी मतलब वहीं के राजवनश की डाइनस्टी है सेंटर इंडिया आप जहां वह चीज़ बोर रो यह खजराओ बुंदेल खंड एरिया था ना आप MP रीजन देख लो जहां पर आते हैं एक तरह से ग्वालियर उज्जेन जालावड यह वाली आप यह समझ लो प्रतिहार कल्चूरी राजवंच इन केस में जो भी कुछ दो चार पांच मंदिर हैं उनको आपको देखना पड़ेगा उनने जो बनवाय थे अब आते हैं पांडिया एंपायर पांडिया एंपायर बात कर लेते हैं देखिए सितनवसल कुफाय की बारे मे अब कहानी में क्या परिवर्तन आगया जैसे कि अभी तक को टेंपल बन रहे थे चोलेश्वर हमने ब्रीदेश्वर टेंपल देखा चोल एंपायर ने जो कारी किया ठीक है बहुत बढ़ी है कि उसी जगे पर पांडिया है ना साउथ की ही है ये जंबुकेश्वर लेकिन अब चीजें क्या परिवर्तित होने लगी जैसे चोल एंपायर द्रेविट शेली ठीक है विमान जो आप समझते हो नो उपर शिखर वो उस स्टाइल से वो बनने लगा नो डाउट बहुत अच्छा विमान पर बहुत ज्यादा ध्यान देते और बनाते थे लेकिन अ जाग बंधन स्टाइल जो बोलते हैं और बहुत डेकोरेटिव फॉर्म में है ना यह सारी चीज़ें फूल पत्यों से डेकोरेशन कार्विंग वाली सब चीज़ें अब आने लगी पंडिया एंपायर के समिट ठीक है तो यह जंबकेश्य चिदंबरम मंदिर में आप देख उस वाली चीज़ को आप मान लो कि वो चीज़ें अब यहां पर हम तो मिलने लगी आंतरिक सज्जा भी और बिल्कुल मंदिर को बहुत सुन्दा तरीके से सज्जाने लगे तो यह वाली चीज़ आप देख लो अब आते हैं गंगा डैनेस्टी वेरी वेरी नारा सिम्मा छोडा गंगा देव यह राजा थे और उस समय का सामराज गंगा सामराज चीज़े कहलाता है जिसका केंद्र कहां पर है दक्षिन भारत करनाटक एरिया और कलिंग एरिया जिसको ओडिसा कहते हैं इस एरिया में गंगा डैनेस्टी गंगा सामराज डेवलप और इनके बहुत important, ओरिसा के मंदिर बहुत important है, कोई एक-एक मंदिर चाहे वो जगनातपुरी का मंदिर हो, पशरामेश्वर हो, मुक्तेश्वर हो, विथल देवल हो, कोनार का सन टेमपल हो, यह सारे अभी English में लिखा हुआ है, लेकिन यह सब को बहुत अच्छे तरीके से क उनका layout pattern क्या है, उनकी shelly क्या है, कलिंग shelly क्या होती है, बहुत लोग बोलते हैं कि वो नागर शेली है, किसी book में लिखा भी वाए नागर शेली है, लेकिन नागर की उप-shelly मैं समझती हूँ, क्योंकि नागर शेली से तो भिन है वो, है ना, और कैसे विठा डेवल, काट काट के भी करी थी, वो भी बहुत बड़ी चीज थी, लेकिन अब इस तरह से इतनी जादा कला करियां मंदिर निर्मान में वो लोग करने लग गए, क्योंकि हिंदू धर्म के पुजारी सब हैं, और हमारा मंदिरों का देश कहा जाता है, तो इस तरह से ये बहुत मंद मंदिरों को उसको समझ नहीं आ रहा था, उसकी 27 चीज में शैद कम लग रही होगी, क्योंकि हमारे इतने श्रेष्ट मंदिर, तो इनको बहुत बढ़िया तरीके से पड़ो, साधी साध मूर्ति कला, जैसे करनाटक शेत्र कियों बोला तो बाहु बली गोंगतेश्वर की अब आते हैं हम लोग होईसल और यादव डैनेस्टी यह भी साउथ की है, हेलबीड शेत्र, बालूर शेत्र, सोमनाथ पो शेत्र, तो यहाँ पर कौन से मंदिर है, चानकेश्वर मंदिर, विजवनाथ तेंबिर, होईसलेश्वर मंदिर, यह मंदिर सेम इसी में भी यहाँ और यह जादा नहीं था, यह लिखाई वायक, बहुत कम टाइम पीरेड का था, लेकिन उनने ऐस तरह से मंदिर निर्माण करवाए, मंदाकिनी के मुर्तियां लिखेगी, इसमें शाल बंचिका है, चानकेश्वर है, यह सारे विजवनाथ मंदिर में ही, जिसको कुछ आप पढ़ सको, पढ़ना जरूर, ठीक है, तो यह सब हम देख लिया, वीर बलाला, विश्नु वर्दन, यह सब राजा हैं, जिनने निर्माण करवाए थे, तो आप उनको भी देख लो, अब आते हैं, विजयनगर एंपायर, विजयनगर जिनको हम प्रेजिन्ट ने मंदिर एकांबरा कांचीपुरम में जो है, और यह विजयना स्वामी तो यह आपको दिख रहा है, रत के तरह पूरी गाड़ी जैसा मंदिर हमपी में, बहुत शांदार, वो देखना, दूसरी चीज़, हमपी में ही स्कल्प्चस भी मिले हैं, उसको कहते हैं, गनेश जी का वो शशी वाले को, गनेश, लक्षमी, नारा सिम्मा, यह वाले जो स्कल्प्चर हैं, इस प्रकार के वो भी आपको, हम पी, जो विजयनागर एंपायर के अंदर जो शेतर आते हैं, वो देखना दरूरी है, मुख के तह है यह ध्यान रखना कि कौन सा केंदर किस शेतर वो हम यहां पे उस जगे पे बहुत लूज हो गया था सब कुछ है ना, तो तब विजयनागर राजाओं ने अपना एंपायर बनाया और इस तरह से कार्य यहां पे हुआ है, यह से ही मौडन में नायक भी आता है, वो उनने मदूराई तिरुचिरापली शेतर जो है, वहां पे अ आमेश्वर मंदिर है, नाग मंदिर है, यह सब जो एरिया है, टमिल नाडू, तरुचिरापली इस शेतर में, यह हम नायक डैनेस्ट्री के अंदर आता है, ऐसे ही देखिए, त्रिमूला नायक स्कुल्चर है, नट्राज, वर्स्थम, यह सब चीज़ें भी वहीं से मिले है तो यह सब नायक डैनेस्ट्री के अंदर हम लोग को देख लेना है, ठीक है, तो अब मेरी बात, यह सब थे हमारे जगे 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 शासन, यह तो हमको लानी करना पड़ेगा, कौन सा शासन का, लेकिन एक बार चीज़ों को थोड़ा सा देख लेते हैं, यह न गया, कम हो गया है, यह पहले वाले हो गया, ठीक है, इतना थोड़ा सा याद अखना यह अभी है, लेकिन अब उपर देखो, उपर याली बात क्या है, यह जो ग्रीन एरिया दिख रहा है आप लोग को, यह ग्रीन एरिया, अब आपन इन पर बात करते हैं, यह इसमें क्या सब राज कर रहे थे, लेकिन दिली सल्तनत उस एरिये में, उत्ते एरिये में, सुल्तान का वो था, पहले गुलाम वज्ज था, फिर अल्लाव दिन खिल जी, आपको पता ही है, बिल्कुल, है न, इधर राजस्थान में भी कित्ती आतंग मचाई थी, सब जगे, पदमावज देखिए, जिसने है न, पिचलों से जोड लेते हैं हिस्ट्री को, आप लोग भी जोड लिया कीजिए, याद रहते हैं, ठीके, तो खिल जी है, फिर तुगलक आए, तुगलक आए, चौदा सोके अराउं, ठीके, अभी मैप में देखा, आपने, चौदा सोके अराउं, सुल्तान, दिल्ली सल्तनत, मतलब सुल्तान में भी क्या है, अब इन लोगों को, जैसे कि अब आप हिंदू, खूब मुर्तियां, मंदिर बनवा रहे हैं, मुर्ति निर्मान कर रहे हैं, इनका भी शासन था और इनको भी अपने लिए वस्तू कार बनवाना था, जो भी अप नहीं एफेक्ट आया, और इसलामिक वास्तू कला का भी एफेक्ट है, और इसलिए इन दोनों को कहते हैं, इंडो इसलामिक आर्किटेक्चर, इंडो इसलामिक वास्तू कला, और यही जो इंडो इसलामिक वास्तू कला नाम से आपको बहुत बुक्स में दिखता है, वो एक था वो सब सुल्तान युग में आएगा ठीक है अब बात क्या करते हैं मुगर्वाली बात बात में होगी अभी क्या था कि गुलाम राजवन्च फिर खिलजी राजवन्च फिर तुगलग ये एस सहीद देन लोदी ये जो है आपको ये थोगा सा देखना है इनकी राजदानी क्या दे रखिए दिल्ली राजदानी दे रखिए दिल्ली कुतुब बुद्धिन एभग को मतलब सबसे पहले गुलाम बंच के थे जो आपको पता ही है उसमें कुतुब का निर्मान कुतुब मिनार ये सब वहीं उसी में आएगी कुतुब मस्जद ये डेली में ठीक है अब ये क्या निर्मान करान लगे कुतुम मिनार, अलाई दर्वाजा, फिरोच्षा, कोटला, शाइन, अलाम, अदीना मस्जद, जामा मस्जद, जो कि भरुच मांडू की जगे और दोलताबात की लाज़, ये सारी चीज़ें कहा हूँ है, मुगल समराजी के पहले हुई है इंडो-इस्लामिक में ये थोड़ा सा ध्यान देना है, कि इस समय कौन सी बनी, फिर मुगल कौन सी बनाएंगे, और दक्षेल शेली में कौन सी बनेगी, चीज़ें, तो ये सब ये ही राजय लोग थे, इन लोग ने बना है, जैसे आपको पता ही है, अलाई मिनार इनने बन अब बात आती है, यही सुल्टान यूग में राजधानी तो दिल्ली थी, इसको कहते हैं इंपीरियल, जहां पे दिल्ली वाली चीज़ थी, लेकिन दिल्ली के साथ-साथ ही देश के और भी केंद्र थे उनके, जैसे कि पंजाब, गुजरात, मालवा, दक्षिन, इस एरिया के होते हैं, एक होता है प्रविजनल, एक होता है इंपीरियल, हिंदी में थोड़ा सा प्रांतिक और जो प्रांत का है और जो बाहर का है, दूसरी चीज हिंदी भूल गई में, ठीक है, तो यह चीज देख लेना थोड़ा सा, इस समय अब ये लोग इतना कुछ बनवाने ब्रंज, ये एक शैली है, ओके, लेकिन अब ये ही चामें, जब मंदिन निर्मान हो रहा था, थोड़ा तो उसको वहाँ लेना गड़बड हो रहा था, क्यों? क्योंकि इनको आप किसी समराजी के अंदर नहीं लोगे, ठीक है, ये एक किसी भी समराजी के अंदर के इनके श चित्रों में होनी लगी, लिखने लगी, जैसे कि आप वेस्टन में भी जानते हो, कि धर्म, मतलब कला को, धर्म को और कला का संबन नहीं दिखने लग गया, जैसे कि वास्तु कला में भी देख रहा है, और मुर्ती कला में भी दिख रहा है, कि इसलिए हो रहा है निर्मान, कोई अपने मन से बना रहा है कि अभी, यह वही टाइम है, यह वही medieval time है, कोई अपने मन से painting नहीं बना रहा है, किसी को कोई अपने मन की expressions के लिए painting नहीं बना रहा है, वो time आएगा अगे, अभी क्या है, धर्म में जरुवत आ गई, तो चितरन करना चालू हो गए, पोथी चि पहले कहा था, पहले क्या था, कि पहले भी पूजन करना था, बहुत दो बैक्षिकों ने बनवाई, रहते थे, गुफाओं में रहते थे, सुन्दर बनाई उसको, उसमें भी चित्रन करवाया, बुद्ध से, तो ये चीजें पहले अभी तक सिर्फ धर्म पे चल रहा है कला, ह स्की western में भी होता था, वही चीज या हो ली ठीक है, तो अब ये बातें, गुजरात शेली का यह, जेन शेली का अब रहें छेली का या है, तीनौ चीज हैं, कहीं एक साथ भी जिसाध भी होती है, कहीं अलग-लग ही होती है, लेकिन आज तक कोई साक्षनी मिला है, कि ये अल आपको अपनी बुक में पढ़ने हैं मैं अभी सिफ आसान भाषा में इसको याद रखने के टेक्निक वो बता रही हूं फिर क्या हुआ गुजरात भाषा में फिर इनको ऐसा लगा कि नहीं यार इसी चीज की इसी टॉपिक जैसे कल्प सूत्र आपको पता है जेन एंसर रेले इनके तिठ्धंकर्ज हैं इन पर जो है तो इसको जेन शेली राम दे दो अब बात आ गई कि बाई जेन शेली क्यों दे क्योंकि सिर्फ जेन धर्म से रेलेटेट तो नहीं मिल रही चित्रन इस समय जो चित्रन है वो अदर दूसरे धर्म की बिनी तो रयक्रिश्न दास जी इनका नाम अब्रंच शेली के दिया, इसलिए के दिया क्योंकि शेली का जो आर्ट स्टाइल था, थोड़ा सा डिस्टॉर्टेड था, थोड़ा सा अजीब सा, है ना, मतलब अजीब सा क्या बोलूंगी, समझो उसको, थोड़ा सा जैसे खिलोनों जैसे ऐनिमल्स हैं, है ना, गोल्डन रंग जाद है, थोड़ा सा बच्च, मतलब जो एक फेस भी है, वो थोड़ा सा चाइल्ड इस्टॉर्टेड बोलते हैं, नाम लग दिया, अब्रंच, जिसके अंदर ये सारी आती हैं चीज़ें, पोथे ही चित्रा जो की ताड़ पत्र पे होते थे पहले तक, ले इसको प्रथम चित्रित गंद भी कहते हैं, कथा सरिक सागर, श्रावक प्रती क्रमक चूर्णी, ये सारे आप समझेंगे, अब्रंच शेली के अंदर आते हैं, देखिए, ये जो टाइम पिरेड लिखावा है, 8th century से लेके 16th century, हम लोग अभी तक चित्रन की बात कर रहे हैं अब मेरी चित्रन की बात करो, तो पहले की समय, अभी ये बहुत बाद में excavation हुआ है, अबाउट जेन शेली, अब्रंच शेली, आनन्द कुमार स्वामी सबसे पहले थे, इसको इस बीच में लाने वाले, कि नहीं, पहले ये ऐसा मान बेठे थे, कि जैसे अजन्ता मिले हैं, ठीक है, no doubt, तब चित्रकारी होती थी, और सीधे मान बेठे थे, कि सीधे राजस्थानी में, जो हमारी मिनियेचर पेंटिंग है, वो तब पेंटिंग मिलती थी, उसके बीच में पेंटिंग में शायद आर्टिस्ट बहुत डल हो गए थे, और फलाना फलाना जो तो इसके कारण भाई, यहाँ पे तो चित्रन इस समय नहीं हुआ है, लेकिन जो कि कुछ हमारे महान है, आनांद कुमार स्वामी सबसे पहले थे, इनने ये सब चीजे समझी कि नहीं, इस समय यह ऐसी पोथी चित्रन मिली, that means इस समय भी चित्रन होता था, और इस प्रकार से इसलिए यहाँ पे मध्यकाल में गुजरात शेली, जेन शेली, अबरन शेली के नाम से ये आर्ट वक्स फेमस हो गए, चीके, तो ये चीज, ये कहानी तो अब यहाँ तक ठीस है, अब आते हैं, एक छोटी सी थोड़ी सी बता दूँ, अब क्योंकि महान, प्री, लेक मेडि इसलिए पेरेट बोलते हैं, जिसको राजस्थानी के उसमें आने लगा, अब मेरी बात सुनो, ये दिख रहा आपको रेड रेट, ये क्या है, ये है राजस्थान, ठीके, ये है आपका गुजरात, और ये है महराष्ट, ठीके, महराष्ट में इधर क्या है, अजंता, है न और यहाँ पे तो आपको पता है यह गुजरात अब गुजरात में शेली थी गुजरात शेली जिसको हम जेन शेली कहते हैं जेन इफेक्ट था ठीक है यहाँ पे अजंता म्यूरस अजंता के उसमें कार का रहे था तो यहाँ पे आप बोलेंगे कि बुद्ध इफेक्ट आता ह इनको यहां पे कैसे कार्य करना पड़ा? अब इनके हिसाब से जेन शेली में, तो अब ये कलागार दोनों मिक्स हुए एक प्रकार से, लेकिन क्योंकि गुजरात में आये थे, इसलिए यहाँ पे 90% तो इनमें गुजरात शेली थी, लेकिन क्योंकि बेसिकली, वो बुद्ध के थे, बुद्ध शेली के थे, पाल शेली अब बात सुनो, यहाँ से, यहाँ वाले यहाँ गए, पहले गुजरात में आये, अब इदर जो अलाकार हैं, उनमें 10% तो वही अपना पुराना बुद्ध था, और 90% यह 90% जो है, जेन शेली में उनमें कारे किया, और इन दोनों से ही मिलके, अब यहाँ पे भी समस्या हो होई, उन लोगों वो एंटर कर गए राजस्थान में, और राजस्थान में कहां से एंटर करें, यह नीचे से, है ना, इतनी नीचे समझा गई, यह कलाकार, यह जो शेली बनी पहले तो, पहले तो यहाँ जेन शेली प्योर थी, जेन गुजरात भी बोलोगे जिसको, और य राजस्थान में एंटर कर गई, और यही शेली आगए, आपकी राजस्थान शेली के लाएगी, और इसलिए बोलते हैं कि राजस्थान शेली कहां से बनी है, अपरवरंद शेली से बनी है, ठीक है, तो इतनी सी चीज है, कुछ नी है, छोटी बोर, ठीक है, अब यहाँ से अब बात आ गई हमारी इतनी यहां पर यह पनपरा था यहां पर यह पनपरा था इसके बाद अब दोनों जब 1480 का टाइम आ गया लेट मेडिवियल बोल दिया तो राजस्थान के साउट जो एरिया बताया था वहां से वो अंदर घुज गई एक तरह से कलाकार आ गए अपने लेट मेडिवियल में क्या देखोगे राजस्थान मुगल पहाडी डेकन सबको यह बहुत अच्छे तरीके से पता है लेकिन फिर भी एक बार डिसकस करते है तो देखो बात देखो क्या बोला था मैंने यह था राजस्थान यह यहां से गुज गई थी यह थोड़ा से गलत लिखावा है यह मेवार उदय पूरा है अच्छा ठीक है उदय पूरा है तो यह यहां से गुज गई अब यह वाला एरिया क्या है यह वाला एरिया जो है आपका है मेवार क्या है मेवार यह मेवार इसलिए मेवार कही जाती है सबसे पुरानी प्राज इंतम शेली क्योंकि मेवार से गुसे थे लोग, ठीक है, मेवार से ये लोग गुस गए, ये पुरानी शेली, सबसे पहले यहाँ पर मेवार, और फिर ये चार स्कूल में डिवाइड हुआ, ये सब अलग-अलग डिविजन, ये थोड़ा सा एक तरह से modern type का है, आप लोगों क इतना area है, ये क्यों सा area हो गया, ये ढूंडार था और ये area हो गया आपका हडोती, ठीक है, तो ये वाली, sorry, ठीक है, तो ये वाली चीज mostly, मतलब आप समझे, enter हो गया, और ये फिर चार area, यहाँ पर मारवार, ये मेवार, ये हडोती, और ये, sorry, ये हडोती, और ये हमारी राजस्थानी शेली डिवाइड हो गई, सर्वप्रत्म मेवाड में आई, जहाँ पे सोधिया राजवन्ष थे, है ना, कैसे उसका सर्वप्रत्म जगे उदैपूर हुआ, फिर ये पूरी स्टोरी रहेगी है ना, मैं इतना जादा नहीं बता पाऊंगी, फिर कैसे र देवगड जिसको कहेंगे, सेंटर मोस्ट एरिया और ये सारे चारों, तीनों चारों के बीच का एरिया, जिसमें सबका प्रभाव पड़ता है, वो देवगड शेली थी, ठीक है, तो उससे रिलेटेड बहुत सारे कोईशन, बहुत अच्छी कोईशन होते हैं, वो आपको इसमें देख लेने, ये सारे स्कूल, आप ये जो कन्फ्यूज जोते रहते हो, कौन सा किसमें, आपको ये एरिया वाइस याद रखोगे, राजस्थानी तो कभी नहीं भूलोगे, ठीक है, फिर मारवाड जो की राठोर राजों इंचकेते हैं, जोधा भाई वाला टाइम पूरा वो लेंगे, तो उसमें कौन कोन आएंगे, जोधपूर के राजा जो है, राव मालदेव ये वाले हैं, तो जोधपूर, फिर जोधपूर से ही निकले, किशनगर भीकानेर है न, जोधपूर पहले बड़ी, लेकिन इसको कहते हैं, सबसे धनी रियासा, सबसे बड़ हुआ, किस में किस का प्रभा होता, ये चीज़ने देखोगे, तो याद रह जाएगी, चीए, ये बात याद रखना, दूसरी चीज़, जोधपूर के बेटे हैं, किशनगर भीकानेर, ये याद रखना, अब आते हैं, डूंडार पे, जो कि जैपूर एरिया, कहेंगे, सब सबसे धनी रियासत, वो मैंने प्राचीन बोली, ये मैंने बड़ी बोली, और ये थी सबसे धनी, मतलब फली-फूली, अच्छी, ये न, क्योंकि जैपूर एरिया, इसको करती है, अब आमेर, जैपूर, अलवर, ये वहाँ पे कच्छा, कच्वाहा वंच के, जो होते हैं, जो लवकुष्ट के कुष्ट है, उनका वंच यहाँ पे चलता है, तो इनके वंच के जो लोग रहते हैं, ये यहाँ पे थे, आमेर, जैपूर, अलवर, उनियारा, शेखावटी, ये सारी चीजन, आप बुक्स में पढ़ो गया, आपको पूरी स्टोरी बढ़िया सी याद निकला, तो ये वो एरिया, हाडा वंच के राजवंच जो बोलते हैं, वो उनने बनाया था और ये हडवती राजवंच के अंदर आता है, ठीक है, तो राजस्थान में ये बहुत अच्छी से देख लोगे, आप लोग, मुगल शेली उसमें क्या देखना है, फिर क्या मुर्तिनेर जो हम लोग बोले थे, मंदिर बन रहे हैं, वो सब तो जरूरी हो गया था, लेकिन अब चित्रन तो यार थोड़ा सा इंसान फाल्तू होगा, तभी चित्रन करेगा, ठीक है, फाल्तू मतलब इतना अपना वो नहीं करूंगी, लेकिन अविसली फ्री टाइम में तो फ्री टाइम कब हुआ उनका, जब देखो, 1526 अभी तक सुल्तान पे जोड़ो पहले हम बात करे थे, सुल्तान एरा चल रहा था, वो लोग तो थे इसे, लेकिन यहाँ पे अब क्या हुआ, 1526 में बाबर ने राज कर लिया और मुगर काल की स्थापना करी, ठीक है, अब इस समय बाबर तो भीया, चार साल लड़ते लड़ते चले गए, चारो साल उनने एक यूद किये और लड़ाई में ही काम किया, फिर आयत हुमायू, तो हुमायू भी क्योंकि लोधी वन था जैसे, तो हुमायू भी रहनी पाए जादा, है ना, शेरसाशूरी के कारण, है न भारत में नहीं रह पाए, वो काबूल भी चले गए थे, और परशानिया थी, मतलब एक तरह से, उनको जादा काम, आर्ट वर्क का जादा टाइम मिला ही नहीं, कैसे मिला कि वो इतना जादा नहीं कर पाए थे, लेकिन फिर आये जब अकबर, तो अकबर ने दिमाग करी, ज करें उनको, है न, कि तुम अब मेरे हिसाब से करोड जी हो, अपनी जगे पर, तो उनने यहीं बोला, कि तुम मेरे हिसाब से चलो, मैं पूरा उसका मतलब बाच्छा हूँ, सब से मतलब एक तरह से सुलह करवाने के उससे, कि आप मेरे अधीन हो जो, ठीक है, तो बहुत सार आप बड़ में चितरन हुआ, यहां पर चितरन हुआ, इस तरह से यह वह टाइम चल रहा था, और फिर इसलिए राजस्थानी में बोलते हैं, कि जैसे भी कानेर है, उसमें उदर का ज्यादा प्रभाव है, जैसलमेर है, प्रभाव है, मुगल का क्यों है, क्योंकि उस समय चालू हो गया, कारे चालू हो गया, और फिर चितरन हुआ, वास्तुकला हुआ, यह सब चीजों का कारे यह लोग करवाते गए, पीड़ इधर पीड़ी, तो उधर क्या है, उधर राजस्थान वाले लोग भी पेंटिंग्स बना रहे हैं, अपनी जो भी अपनी शेली को ड फिर आते में अकबर पे, अकबर ने पोथी चुतरन जिसको हम बोलेंगे कि इसलामी धर्म पे भी बनवाया, हिंदु धर्म पे बनवाया और नॉमल जिसको अनवर सुलेही पंच तत्र इनका भी करवाया, कौस्तुकला बनवाया, हुमायू जी का मकबरा इनके शासन में बन अब आते हैं, जहांगीर ने भी किया किया, जहांगीर ने चितर तो काफी बहुत सारे बने हैं, मनसूर, अबुलहसन, इन सबने विशंदास, इन सबने बहुत अच्छे देखो, चितर चिनार रक्ष, ये सब इंपोर्टेंट हैं, कुछ मैंने लिखे भी नहीं होंगे हैं, नूर जहां का, शवीर विशंदास का, पेड़ पोधेंगे चितर ने ये सब बहुत कुछ हुआ, वस्तुकला में भी गया, सिकंद्रा, सिकंद्रा में अकबर जी का उनने मगबरा बनवाया था हैं, तिमादु दिलल्ला का मदबरा, ये सब चीजें इसमें आ जाती हैं, तो ये सब चीजें उनने बनवाई, फिर आते हैं, औरंगजेब, औरंगजेब को बोलते हो कि चिरने लगया था, लड़ने लगया था, मंदिर तोड़ने लगया था, जो अगी तक हमने पहले बनवाये थे, हैना, इसलिए तो बहुत सारे विद्वन्स, मतलब आज नहीं है हैना, जो फोटों पुराने भी हो सकते हैं, मंदिर जो हम पढ़ते हैं, बहुत सारे डिस्ट्रॉइ हो चुके हैं, ये इसी नहीं के काम है, ठीक है, तो इनहीं ने बोले के भई, बिल्कुल, लेकिन कुछ-कुछ चीजें हैं, जो औरंगजेब की कला में भी आती है, हैना, मुहती मजजेब, बाथचाई मजजेब, ये सब किसने बन वही थी, औरंगजेब ने बन वही थी, ठीक है, अब बात आ गई, क्या हुआ अब औरंगजेब तक था, सब को पता है, औरंगजेब, इसलामी विरोद्य सब भी पता है आपको, और इसलामी को सपोर्ट करते थे बहुत जादा और इसलिए कलाकार के विरोधी थे बिल्कुल तो परशान कर दिया कलाकार भग गए कलाकार को परशानी हो गई कि भाई ये क्या है अब बात क्या हुई जब औरक्सदेम ने परशान किया न अपने जगे पे अपने सेंटर्स पे तो ये तो भग गए आधे चले गए दक्षिन में और आदे लोग चले गए पहाड़ी के एरिया में पहाड़ी एरिया पंजाब हिल्दी एरिया तो दक्षिन में जोगी बोलते हैं गेराजवंच बीजापूर एहमदाबाद गोलकुंडा है ये जो केर्ग थे उनने उनको सरक्षण में लिया और उस स मतलब उसी में जब महां पे आगया था परशान करने गया था कि तुम क्यों से सरक्षिन दे रहे हूं मैं इक्जामपल के लिए बोल रही हूं जैसे गोलकुंडा में आकरणबड कर दिया था तो फिर वही लोग हैदराबाद में चले गए थे और फिर उसी का वंच वो भी वह हैं गोलकुंडा हैदराबाद तिलंगनात तो यह सब चीज़े भी हमको देखने हैं यह बाद के हैं वस्तुकाल ठीक है तो यह आगई आपकी डेकन शेली पहाडी शेली वाई गुलेर कांगडा बशोली चंबा गरवाल जमू यह अलग-अलग शेत्र में जिस तरह की मैनस्क्रिप्ट पेंटिंग्स होने लगी उसका जो जो टॉपिक हो गया वो सारी चीज़ें आपको क्लियरली पहाडी पेंटिंग्स में देख लेने हैं अब इसको मैं डीटेल क्या बताओं जो सबकी अलग-अलग है विशेवस्तू विशेष्टा यह सब चीज़ें आपक होने लगए इस समय और उसके बार जो भी थोड़ावुद उसके बार लेकिन उनिस वी शठापदी में अब क्या हुआ अंग्रेज आ गए अब अंग्रेज आ गए परशान तो पड़ती ही ना अब अंग्रेज आ गए अंग्रेजो ने क्या किया बताओ उन्हें इस विश्यताब दी अंग्रेजो ने क्या किया सरवप्रथम उन लोगों ने तो गुलाम बना लिया अपने को अब अपने को क्या करन था भाई अपन को तो जीवन जीना था जो यहां के विचारे कलाकार थे जीना था उनके हिसाब से कारे करने लगे उनको मतलब उनको कैसे कारे करे तो उनने काया कि तुम हमारे लिए कारे करो हमारे हिसाब से चित्रन बनाओ तो ऐसी नॉमल आम लोगों के चित्रन वो करने पूँत्त भूलेर है दो भाष्टिए शेली गूत्रारी गूंुत लाएती कि दल फीलि्चल तो बिल मुझत लोग आ रहे थे भूल ही चुके थे, उनको पता भी नहीं था कि भारत ये कला क्या थी, जो मैनुस्क्रिप्ट पेंटिंग हुई, जो अजन्ता एलोरा में अभी जो हम चित्रण देख चुके हैं, ये सब चीजें उस समय लोग जानते ही नहीं थे, जब कंपनी शेली चल रही थी, जब उस तर से यही पावर्टी शो करनी थी ना, इंडिया में के भाई एक तरह से नहीं ठीक है, नॉर्मल है कला करी हूं, लेकिन जब EVL को समझ आया के नहीं, भारती है कला कितनी उपर है, जब हमने उनने इस चीज का दर्शन किया, अजन्ता के बाग के, गुफा चत्रन का दर्शन कि तो उनने उनको उस पर जागरत, उन पर मतलब एक तरह से अप्रिशेट किया, और इनने बेंगल स्कूल की स्थापना करी, वित अविन नींद ना, टेकोर, जो की एक बहुत महान कला कार कहे गए, और उनके इसलिए, उनके कुछ आर्ट वक्स में मुगल प्रभाव भी, क्य में फिर से उत्थान हुआ, जो की जो कला अभी तक भारत में चल रही थी, उसको इन अंग्रेजों ने बंद करवा दिया था, मैं कह रही हूँ, तो उनी का पुनरुत्थान इनने करवाया, और इसी को पुनरुत्थान स्कूल काल बोलते हैं, और बेंगॉल स्कूल बोलते ह क्यों क्यों कि इसका सेंटर बेंगॉल था, और इनी ने शुरू करवाया था, और उसी के फिर अनुयाई जो की आगे, तरेब उनने आज हमारी भारतिय कला को क्या कर दिया है, मतलब कितना आगे पहुचा दिया है, ठीक है, तो ये वाली दो चीज तो ये थी, उसके बाद क क्या हुआ, अब ब्रिटिशस के लिए बहुत बुराई हो गई, क्या बुराई हो गई, कि हमारी कला बिगार दी ये कर दी, लेकिन एक बहुत अच्छी चीज जिन के लिए आज बोलते हैं, जिसके लिए हम सबको थैंक्फूल होना ची, कि वही लोग थे भाई, जो हमारी ए इसका contemporary बोलते हैं, तो ये कला महा विद्यालों के बारे में देखना है, ऐसे मदरास में सबसे पहले 850, फिर 845, कॉलकता, यहाँ पे इने कला महा विद्याले खोले, पहले इन लोगों के जो प्रिंसिपल हैं, वो Britishers ही होते थे, उस प्रकास से कहाँ पे क्या-क्या प्रिंस साथ ही साथ अब कला हमें इन से भी आदादी मिल गई थी 1947, तो फिर जब कैसे कला दिरगाय बनी, कला ससाइटी, आर्ट ससाइटी बनी, आर्ट अकेडमी बनी, नेशनल कला अकेडमी, नेशनल आर्ट मूजियम, नियो डेली, ये सब नेशनल गैलरी ऑफ मॉडन आर्ट, सब कहां कैसी बनी वो, अब कलाकार बाद में अपने-अपने हिसाब से कैसे अपना ग्रुप बनाने लगे, जिसमें प्रोग्रेसिव आर्टिस ग्रुप आएंगे, यंग टर्कस पहले वाले हैं, ठीके, कलकता ग्रुप है, डिलिशिद चक्र है, एक्सेक्टर, एक्सेक्टर, ये सारे ग्रुप कैसे, जो हमारे कंटेंप्ररी, मॉडरन आर्टिस्त हैं, उन लोगों ने बनाए, और उन लोगों की आगे कला शेली क्या चली, हैना, आगे कला शेली उन लोगों की क्या चली, कैसे, एक चीज़ देखो, थर्ड टॉपिक, ये इंट्रोड़क्शन अफ अ उनके स्टूडेंट नंदाल बोस, असित कुमार हल्दा, आगे इन लोगों ने अपने बनाए, और आगे आगे जाते आते हम आज यहां को आच चुके, ठीक है, इतनी चीज़े हम भारतिया उसमें पढ़ लेंगे, अब हमें मतलब मेरे हिसाब से जैसे, जब इतना तक आप तो उसके बाद आपको सिर्फ कलाकार पढ़ने हैं कि कैसी शेली में कारिक है, यह पढ़ने हैं, हमारे यहां जादा कुछ एक चीज़ मैं याद दिला दू, मैं न कुछ ग्रुप्स देखती रहती हूं टेलीग्राम पे, तो लोग, अगर आप लोग वीडियो देख रहे है है कि यथार्टवाद, वो चीज़ें भारत में आई ही नहीं है, भारत में यथार्टवाद, इंप्रेशन, यह सब यूरोप कलाकार हैं, यहां पे सिर्फ एफेक्ट आया है, तो कभी भी आप ऐसा ना बोलें कि अवनेंदरनाः टेगोर जी कौन से वाद से जुड़े हैं, कि नदलाल बोस जी कौन से वाद से जुड़े हैं, सतीज गुजराल जी कौन से वाद, यह गलत है, प्लीज, मतलब यह चीज, क्योंकि हमारे यह वाद नहीं आये हैं, हम तो यूरोप का प्रभाव पढ़ा है, क्योंकि देखेंगे कलाकार क्या है, कलाकार सबका कारे देख प्रभाव ले रहा है, तो बिल्कौल हम केसी का, आज मैं अमरिकन स्टायल्स देख सकती हूँ, आज मैं चीनी कला देख सकती हूँ, मैं जहां भी देख सकती हूँ, मैं अपना कला में अगर उसका प्रभाव करूँगी, तो कोई मानेगा नहीं, लेकिन क्या उस एफेक्ट म मुझे जोड़ा जाएगा नहीं प्रभाव जोड़ा जाएगा तो मैं बस इतना सा बोलूँगी कि इन चीज़ को जोड़िये मत कि यह कौन से वाद से रिलेटेड हैं कोई वाद नियź dolphins में भारत में भारत में इसके बाद से टाइम लाइन खतम होगी, इस टाइम लाइन से आप पढ़ोगी, आपको बिल्कुल परिशानी नहीं आएगी, ठीक है, उमीद है, अच्छा लगा होगा, अगर कोई गलती हो जाए, तो प्लीज माफ कर देना, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं, कुछ डेट से रिलेटेड प्रॉब्लम हुई होगी, क्योंकि मेरे लिए आसान नहीं था यह, पर फिर भी मैंने ट्राइ किया, मेरी उद्देश इस सिफ आपको सीक्वेंस बताना है, अगर कुछ गलती हो जाती है, तो प्लीज मुझे बताए जरूर, लेकिन थोड़ा सा माफ कर लीजेग, और कंसीड और ऐसे ही पढ़ते रहे, थैंक्यों सो मुझ, विश्यों वर्यों वर्यों बेस्ट